लिजे सुनिये मुण्शी प्रेम चंद के लिखे कथा संग्र है मान सरूवर आठ की कहानी मूट मेरी यानि समीर गोस्वामी की आवाज में डॉक्टर जैपाल ने प्रथम शेणी की सनद पाई थी पर इसे भाग कहिए या व्यावसाएक सिध्धानतों का ग्यान कि उन्हें अपने व्यावसाए में कभी उन्नत अवस्था न मिली उनका घार एक सक्री गली में था पर उनके जी में खुली जगह में घर लेने का कभी विचार तक न उठा ओश धाले की अलमारियां, शीशियां और डॉक्टरी यंत्र आदी भी साफ सुथरे न थे मित्वेईता के सिध्धानत का वो अपने घरेलू बातों में भी बहुत ध्यान रखते थे लड़का जवान हो गया था पर अभी उसके शिक्षा का प्रेश्न सामने ना आया था सोचते थे कि इतने दिनों तक पुस्तकों से सर मार कर मैंने ऐसी कौन सी बड़ी संपत्ती पाली जो उसके पढ़ाने लिखाने में हजारो रुपे बरबात करूँ उनकी पत्नी अहलिया ध्यर्वान महिला थी पर डॉक्टर साहब ने उसके इन गुणों पर इतना बोज रख दिया था कि उसकी कमर भी जुग गई थी मा भी जीवित थी पर गंगा इसनान के लिए तरस तरस कर रह जाती थी दूसरे पवित्र स्थानों की यात्रा की चर्चा ही क्या इस टूर मित्वेईता का परणाम ये था कि इस घर में सुख और शान्ती का नाम ना था अगर कोई मद फुटकल थी तो वो बुड़िया महरी जगिया थी उसने डॉक्टर सहाब को गोद में खिलाया था और उसे इस घर से ऐसा प्रेम हो गया था कि सब प्रकार की कटनाई ये जिलती थी पर टलने का नाम न लेती थी डॉक्टर सहाब डॉक्टरी आए की कमी को कपड़े और शक्कर के कारखानों में हिस्से लेकर पूरा करते थे आज संयोग वश बंबई के कारखाने ने इनके पास वारशिक लाभ के साड़े साथ सो रुपे भेजे डॉक्टर सहाब ने भीमा खोला नोट गिने डाकिये को विदा किया पर डाकी के पास रुपे अधिक थे बोज से दबा जाता था बोला हुजूर रुपे ले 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 और मुझे नोट दे दें तो बड़ा एहसान हो बोज हलका हो जाए डॉक्टर सहाब डाकियों को प्रसन रखा करते थे उन्हें मुफ्त दवाईयां दिया करते थे सोचा कि हाँ मुझे बैंक जाने के लिए तांगा मंगाना ही पड़ेगा क्योंना बिन कोड़ी के उपकार वाले सिध्धान्त से काम लो रुपए गिनकर एक थेली में रख दिये और सोची ही रहे थे कि चलू इन्हें बैंक में रखता आओं कि एक रोगी ने बुला भेजा ऐसे अफसर यहां कदाचित ही आते थे यद्यपी डॉक्टर साहब को बक्स पर भरोसा ना था पर विवश होकर थेली बक्स में रखी और रोगी को देखने चले गए वहां से लोटे तो तीन बच चुके थे बैंक बंद हो चुका था आज रुपए किसी तरह जमाना हो सकती थे प्रती दिन की भाती औश धालाए में बैठ गए आठ बजी रात को जब घर के भीतर जाने लगी तो थेली को घर ले जाने के लिए बक्स से निकाला थेली कुछ हल की जान पड़ी ततकाल उसे दवाईयों के तरह जूपर तौला होश ओड़ गए पूरे पाँच सो रुपए कम थे विश्वास न हुआ थेली खोलकर रुपए गिने पाँच सो रुपए कम निकले विक्षिप्त अधीरता के साथ बक्स के दूसरे खानों को टटोला परंतु व्यर्थ निराश होकर एक कुरसी पर बैट गए और इसमरन शक्ती को एकत्र करने के लिए आखे बंद कर ली और सोचने लगे मैंने रुपए कहीं अलग तो नहीं रखे डाकी ने रुपए कम तो नहीं थी मैंने गिनने में भूल तो नहीं की मैंने पचीस पचीस रुपए की गड़्डियां लगाई थी पूरी तीस गड़्डियां थी एक खूब याद है मैंने एक एक गड़ी गिनकर थैली में रखी इस मरा शक्ती मुझे धोका नहीं दे रही है सब मुझे ठीक ठीक याद है बक्स का ताला भी बंद कर दिया था किन्तु ओह अब समझ में आ गया कुझी मेज पर ही छोड़ दी जल्दी के मारे उसे जेब में रखना भूल गया वो अभी तक मेज पर पड़ी है बस यही बात है कुझी जेब में डालने की याद नहीं रही परन्तु ले कौन गया बाहर के दर्वाजे बंद थे घर में धरे रुपए पैसे कोई छूता नहीं आज तक कभी ऐसा अवसर नहीं आया अवशी यह किसी बाहरी आदमी का काम है हो सकता है कि कोई दर्वाजा खुला रह गया हो कोई दवाले ने आया हो कुझी मेज पर पड़ी देखी हो और बक्स खोलकर रुपए निकाल लिये हो इसी से मैं रुपए नहीं लिया करता कौन ठेकाना डाकी एकी ही करतू थो बहुत संभाव है उसने मुझे बक्स में थैली रखते देखा था ये रुपए जमा हो जाते तो मेरे पास पूरे हजार रुपए हो जाते ब्याद जोडने में सरलता होते क्या करू पुलिस को खबर दो वेर्थ बैठे बेठाय उल्जन मोल लेनी है टोले भर के आदमियों की दर्वाजे पर भीड होगी दस पाँच आदमियों को गालियां खानी पड़ेगी और फल कुछ नहीं तो क्या धीरजधर कर बैठ रहूँ कैसे धीरजधरू ये कोई सैत मेत मिला धन तो था नहीं हराम की कौणी होती तो समझता कि जैसे आई वैसे गई यहां एक-एक पैसे अपने पसीने का है मैं जो इतनी मित्वियाईता से रहता हूँ इतने कश्ट से रहता हूँ कंजूस प्रसिद्ध हूँ कि मलाई खाऊं और अपच हो जाए ना आखों में द्रिश्टी कम है कि थेटर और सिनेमा का आनंद ना उठा सकूँ मैं सब और से अपने मन को मारे रहता हूँ इसलिए तो कि मेरे पास चार पैसे हो जाए काम पढ़ने पर किसी के आगे हाथ पहलाना न पड़े कुछ जायदाद ले लू और नहीं तो अच्छा घर ही बनवा लू पर इस मन मारने का ये फ़ल गाड़े परिश्टम के रुपए लुट जाए अन्याय है कि मैं यह दिन दहारे लुट जाऊं और उस दुष्ट का बाल भी तेड़ना हो उसके घर दीवाली हो रही होगी आनंद मनाया जा रहा होगा सब के सब बगलें बजा रहे होंगे डाक्टर सहाब बदला लेने के लिए व्याकुल हो गए मैंने कभी किसी फकीर को किसी साधु को दर्वाजे पर खड़ा होने नहीं दिया अनेक बार चाहने पर भी मैंने कभी मित्रों को अपनी हनिमंत्रित नहीं किया कुटुम्भी और संबंधियों से सदा बचता रहा क्या इसलिए उसका पता लग जाता तो मैं एक विशेली सुई से उसके जीवन का अंत कर देता किन्तु कोई उपाय नहीं जुलाहिक का गुस्सा दाड़ी पर गुप्त पुलिस वाले भी बस नाम ही के है पता लगाने की युगता नहीं इनकी सारी अकल राजनी तिक व्याक्यानों और जूटी रिपोर्टों के लिखने में समाप्त हो जाती है किसी मैसमेरिजम जानने वाली के पास चलो वो इस उल्जन को सुल जा सकता है सुनता हूँ यूरोप और अमेरिका में बहुधा चोरियों का पता इसी उपाई से लग जाता है पर यहां ऐसा मैसमेरिजम का पंडित कौन है और फिर मैसमेरिजम के उत्तर सदा विश्वसनिये नहीं होते जोत्षियों के समान वे भी अनमान और अटकल के अनंत साकर में डुपकिया लगाने लगते हैं कुछ लोग नाम भी तो निकालते हैं मैंने कभी उन कहानियों पर विश्वास नहीं किया परन्तु कुछ ना कुछ इसमें तत्तो है वश नहीं तो इस प्रक्रती उपासना की युग में इनका अस्तित्तो ही न रहता आजकल के विद्वान भी तो आत्मिकबल का लोहा मानते जाते हैं पर मालो किसी ने नाम बतला ही दिया तो मेरे हाथ में बतला चुकाने का कौन सा उपाय है अंतर गयान साक्षी का काम नहीं दे सकता एक शण के लिए मेरे जी को शांती मिल जाने के सिवा है और इनसे क्या लाब है हाँ खुब यादाया नदी की और जाते हुए वो जो उजह बैठता है उसके कर्तब की कहानिया प्रायह सुनने में आती है सुनता हूँ गये हुए धन का पता बतला देता है रोगियों को बात की बात में चंगा कर देता है चोरी के माल का पता लगा देता है मूट चलाता है मूट की बड़ी बड़ाई सुनी है मूट चली और चोर के मुझ से रक्त जारी हुए जब तक वो माल न लोटा दे, रक्त बंद नहीं होता ये निशाना बैठ जाए तो मेरी हारदी किच्छा पूरी हो जाए मुह मांगा फल पाऊंग, रुपए भी मिल जाए, चोर को शिक्षा भी मिल जाए उसके आंसदा लोगों की भीड लगी रहती है उसमें कुछ कर्तब न होता, तो इतने लोग क्यों जमा होते उसकी मुखाकरती से एक प्रतिभा बरसती है आजकल के शिक्षित लोगों को तो इन बातों पर विश्वास नहीं है पर नीच और मूर्ख मंडली में उसकी बहुत चर्चा है भूत प्रेत आदी की कहानिया प्रती दिन ही सुना करता हूँ क्यों न उसी ओज्वे के पास चलो मालो कोई लाब न हुआ तो हानी ही क्या हो जाएगी जहां पांच सो गए, दो चार रुपे का खून और सही ये समय भी अच्छा है, भीड कम होगी, चलना चाहिए जी में ये निश्चे करके डॉक्टर सहाब उस ओज्वे के घर की ओर चले जाड़े की रात थी, नौ बज गय थी, रास्ता लगभग बंद हो गया था कभी कभी घरों से रामायन की ध्वनी कानों में आ जाती थी, कुछ देर के बाद बिलकुल सन्नाटा हो गया रास्ते के दोनों और हरे भरे खेत थे, सियारों का हुआ ना सुन पढ़ने लगा, जान पढ़ता है इनका दल कहीं पास ही है डॉक्टर साहब को प्रायहद दूर से इनका सुरीलस और सुनने का स्वभग हुआ था, पास से सुनने का नहीं इस समय इस सन्नाटे में और इतने पास से उनका चीख न सुनकर उन्हें डर लगा कई बार अपनी छड़ी धर्ती पर पटकी, पैर धम-धमाई, सियार बड़े डर पोक होते हैं, आदमी के पास नहीं आते पर फिर संदे हुआ, कहीं इनमें कोई पागल हो, तो उसका काटा तो बचता ही नहीं ये संदे होते ही, कीटाडू, बैक्टीरिया, पॉस्टायर इंस्टीचूट, कौर कसावली की याद उनके मस्तिश्क में चक्कर काटने लगी वो जल्दी-जल्दी पैर बढ़ाये, चले जाते थे, एकाएक जी में विचार उठा कहीं मेरे ही घर में किसी ने रुपए उड़ा लिये हों तो, वितत काल्ठी ठक गए पर एक ही शड में उन्होंने इसका भी निर्णे कर लिया क्या हर्स है, घरवालों को तो और भी कड़ा दंड मिलना चाहिए चोर की मेरे साथ साहन भूती नहीं हो सकती पर घरवालों की साहन भूती का मैं अधिकारी हूँ उन्हें जानना चाहिए कि मैं जो कुछ करता हूँ उन्हीं के लिए करता हूँ राद दिन मरता हूँ तो उन्हीं के लिए मरता हूँ यदि इस पर भी वे मुझे यो धोखा देने के लिए तैयार हों तो उनसे अधिक कृतग्ण, उनसे अधिक अकृतग, उनसे अधिक निर्दय और कौन होगा। उन्हें और भी कड़ा धंड मिलना चाहिए। इतना कड़ा इतना शिक्षा प्रद कि फिर कभी किसी को ऐसा करने का साहस न हो। अंत में वे ओजी के घर के पास जा पहुँचे। लोगों की भीड ना थी, उन्हें बड़ा संतोश हुआ। हाँ, उनकी चाल कुछ धीमी पड़ गई। फिर जी में सोचा, कहीं ये सब धकोसला ही धकोसला हो, तो व्यर्थलज्जित होना पड़े। जो सुने मूर्ख बनाए कदाचित ओजा ही मुझे तुच्च बुद्धी समझे, पर अब तो आ गया, ये तजर्वा भी हो जाए, और कुछ नहोगा तो जाची ही सही। ओजा का नाम बुद्धु था, लोग चौधरी कहते थे, जातिका चमार था, छोटा सा घर और वो भी गंदा, छप पर इतनी न लहराती थी, चौरा पर मिट्टी के सैक्ड़ो हाथी सिंदूर से रंगे हुए खड़े थे, कई लोहे के नोकदार त्रशूल भी गड़े थे, जो मानो इन मंद गती हाथियों के लिए अंकुष का काम दे रहे थे, दस बजे थे, बुद्धु चौधरी, जो एक काले रंग का तोंदीला और रोबदार आदमी था, एक फटे हुए टाट पर बैठा नारियल पी रहा था, बोतल और गिलास भी सामने रखे हुए थे, बुद्धु ने डॉक्टर साहब को देखकर तुरंत बोतल च्छपा दी और नीचे उतर कर सलाम किया, घर से एक बुड़िया ने म पता ना चला, मुझे बुलाया, मैंने बात की बात में पता लगा दिया, पांच रुपे इनाम दिये, कल की बात है, जमादार साहब की घोड़ी खो गई थी, चारों तरफ दोड़ते फिरते थे, मैंने ऐसा पता बता दिया, कि घोड़ी चर्ती हुई मिल गई, इसी विद् चोरी का पता लगाना नहीं चाहता, मैं चोर को सजा देना चाहता हूँ, बुद्धू ने एक शन के लिए आखे बंद की, जमाई अली, चुटकिया बजाएं और फिर कहा, ये घर ही के किसी आदमी का काम है, डॉक्टर, कुछ परवाह नहीं, कोई हो, बुड़िया, पीछे से कोई बात बने या बिगडेगी, तो हुजूर हमी को बुरा कहेंगे, डॉक्टर, इसके तुम को चिंता नकरो, मैंने खूब सोच विचार लिया है, बलकि अगर घर के किसी आदमी की शरारत है, तो मैं उसके साथ और भी कड़ाई करना चाहता हूँ, बाहर का आदमी मेरे रुपए मिल जाए, और चोर किसी बड़े कश्ट में पढ़ जाए, बुद्धू, मूट चला दू, बुडिया, ना बेटा मूट के पास ना जाना, ना जाने कैसी पढ़े, कैसी ना पढ़े, डॉक्टर, तुम मूट चला दू, इसका जो कुछ महंताना और नाम हो, मैं दे जानता नहीं, मूट का उतार कितना कठेने, बुद्धू, हाँ भाबुजी, फिर एक बार अच्छी तरह सोच लीजे, मूट तो मैं चला दूँगा, लेकिन उसको उतारने का जिम्मा मैं नहीं ले सकता, डॉक्टर, अजी कहतो दिया, तुम से उतारने को ना कहूंगा, चल मंतर चलाओ कि सबेरा होते होते चोर मेरे सामने माल लिये हुए आ जाए, बुद्धू ने कहा, आपने इस खातिर रहें, डॉक्टर साहब वहाँ से चले तो ग्यारह बजे थे, जाड़े की रात कड़ाके की ठंड थी, उनकी मा और इस्तरी दौनों बैठी हुई, उनकी रह देख रही थी, जी को बहलाने के लिए बीच में एक अंगीठी रख ली थी, जिसका प्रभाव शरीर की अपेक्षा, विचार पर अधिक पढ़ता था, यहां कोईला विलास पदार्थ समझा जाता था, बुड़िया महरी जगिया, वहीं एक फटा टाट का टुकड़ा ओड पढ़ी थी, वो बार बार उठकर अपनी अंधेरी कोट्री में जाती, आले पर कुछ टटोल कर देखती और फिर अपनी जगह पर आकर पढ़ रहती, बार बार पूछती, कितनी रात गई होगी, जरा भी खटका होता तो चौक पढ़ती और चिंत दृष्टी से इधर उधर देखने लगती, आज डाक्टर साहब ने नियम के प्रतिकूल क्यों इतनी देर लगाई, इसका सब को अश्यर था, ऐसे अफसर बहुत कम आते थे कि उन्हें रोगियों को देखने के लिए रात को जाना पड़ता हो, यदि कुछ लोग उनकी डाक्टरी के कायल भी थे, तो अहिल्या, आदमी जाता है तो कहकर जाता है, आदी रात के उपर हो गई, मा, कोई ऐसी ही अटक गई होगी, नहीं तो वो कब घर के बाहर निकलता है, अहिल्या, मैं तो अब सोने जाती हूँ, उनका जब जी चाहे आए, कोई सारी रात बैठा पहरा देगा, यही बात हो रह आज कहां इतनी देर लगा दी, डॉक्टर, तुम लोग तो सुक से बैठी हो न, हमें देर हो गई, इसकी तुम्हें क्या चिंता, जाओ, सुक से सो, इन उपरी दिखावटी बातों से मैं धोखे में नहीं आता, अवसर पाओ तो गला काट लो, इस पर चली हो बात बनाने, म अभी मेरे बैरी है, मेरे प्राणों के ग्राहक है, नहीं तो क्या आँख ओजल होते ही मेरी मेज पर से पांच सो रुपे उड़ जाएं, तरवाजे बाहर से बंद थे, कोई गेर आया नहीं, रुपे रखते ही उड़ गए, जो लोग इस तरह मेरा गला काटने पर उतारू ह कि मैं अपने बैरियों का शुप चिंतक नहीं हूँ, यदि बाहर का आदमी होता तो कदाचित में जाने भी देता, पर जब घर के आदमी, जिनके लिए राद दिन चक्की पीशता हूँ, मेरे साथ ऐसा च्छल करें, तो वे इसी योग गहें, कि उनके साथ जरा भी रियायत अपना की जाए, देखना सवेरे तक चोर की क्या दशा होती है, मैंने ओजे से मूट चलाने को कह दिया है, मूट चली और उधार चोर के प्राण संकट में पड़े, जगिया घबडा कर बोली, भाईया मूट में तो जान जोख हम है, डॉक्टर चोर की यही सजा है, जगिया किस ओजे ने चलाया है, डॉक्टर बुद्दू चोधरी ने, जगिया, हरे राम उसकी मूट का तो उतार ही नहीं, डॉक्टर अपनी कमरे में चले गए तो माने कहा, सूम का धन शैतान खाता है, पांच सो रुपया कोई मूँ मार कर ले गया, इतने में तो मेरे साथ औधाम हो जाते हैं, अहिल्या बोली, कंगन के लिए बरसों से जीक रही हूँ, अच्छा हुआ, मेरी याह पड़ी, मा, भला घर में उसके रुपय कौन लेगा, अहिल्या, किवार खुले होंगे, कोई बाहरी आदमी उड़ा ले गया होगा, मा, उसको विश्वास क्यों करा गया कि घर ही कि किसी आदमी ने चुराए है, अहिल्या, रुपयों का लोब आदमी को शक्की बना देता है, रात को एक बजा, डॉक्टर जैपाल भयानक स्वपन देख रहे थे, एका एक, अहिल्या ने आकर कहा, जरा चलकर देखिए जगिया का क्या हाल हो रहा है, जान पड़ता ह जी भेंट गई, कुछ बोलती ही नहीं, आँखे पत्रा गई है, डॉक्टर चौक कर उठ बैठे, एक शर तक एधर उधर ताकते रहे मानों सोच रहे थे, ये भी सौपन तो नहीं है, तब बोले, क्या कहा, जगिया को क्या हो गया, अहिल्या ने फिर जगिया का हाल कहा, उसकी भी यही दशा होते, सदा के लिए सीख जाता, अहिल्या पांच सो रुपे के पीछे प्राण ले लेते, डॉक्टर पांच सो रुपे के लिए नहीं, आवश्यकता पड़े तो पांच हजार खर्च कर सकता हूँ, किवल चल कपट का दंड देने के लिए, अहिल्या उठरी में गए, उसकी हालत उससे कहीं अधिक खराब थी, जो अहिल्या ने बताई थी, मुख पर मुर्दनी चाही हुई थी, हाथ पैर जकड गए थे, नाड़ी का कहीं पता न था, उसकी माउसे होश मिलाने के लिए बार बार उसके मुह पर पानी के छीटे दे रही थी, इतनी जल्दी प्रभाव डालने वाली और घातक वस्तू है, इसका उन्हें अनमान भी न था, वे चोर को एणिया रगडते, पीडा से कराते और तडबते देखना चाहते थे, बदला लेने के इच्छा आशातीत सफल हो रही थी, परंतु वो नमक के अधिकता थी, जो कौर को मुह के भीतर धसने नहीं देती, ये दुखमाई द्रिश्च देखकर प्रसन होने के बदले उनके हिर्दय पर चोट लगी, रोब में हम अपनी निर्दयता और कठोरता का ब्रह्मूलक अनमान कर लिया करते हैं, प्रत्यक्ष घटना विचार से कहीं अधिक प्रभाव शा कर कौन मनुष्य है, जिसे रोमांच न हो आवे, दया मनुष्य का स्वाभावे गुण हैं, इसके अत्रिक्त इसका उन्हें अनमानना था कि जगिया जैसी दुर्बलात्मा मेरे रोश पर बलिदान होगी, वो समझते थे मेरे बदले का वार किसी सजीव मनुष्य पर होगा, यहां तक कि वे अपनी स्त्रिय और लड़के को भी इस वार के युग समझते थे, पर मरे को मारना, कुछले को कुछलना, उन्हें अपनी प्रतिगहात मर्यादा के विपरीत जान पड़ा, जगिया का ये काम शमा के युग था, जिसे रोटियों के लाले हो, कपड़ों को त होश में लाने की जो अच्छी अच्छी औशधियां थी, उनको मिला कर एक मिश्रित नई औशधी बना लाए, जगिया के गले में उतार दी, कुछ लाब ना हुआ, तब विद्युतियंत्र ले आय और उसकी सहायता से जगिया को होश में लाने का यत्न करने लगे, थोड़ कले जब भुका जाता है, अपने रुपए ले लो, आले पर एक हाड़ी है, उसी में रखे हुए, मुझे अंगारों से मत जला, मैंने तो ये रुपए तीरत करने के लिए चुराए थे, क्या तुझे तरस नहीं आता, मुठी भर रुपएओं के लिए मुझे आग में जला हाए, मैं तुझे काला ना समझती थी, हाए राम, ये कहते कहते वो फिर मूर्चित हो गई, नाड़ी बंध हो गई, ओठ नीले पड़ गए, शरीर के अंगों में खिचा होने लगा, डॉक्टर ने दीन भाव से अहिल्या की ओर देखा और बोले, मैं तो अपने सारे उपाह कर चुका, अब इसे होश मिलाना मेरी सामर्थ के बाहर है, मैं क्या जानता था कि ये अभागी मूट इतनी घातक होती है, कहीं इसकी जान पर बन गई तो जीवन भर पच्टाना पड़ेगा, आत्मा की ठोकरों से कभी छुटकारा ना मिलेगा, क्या करू, बुद्धी कुछ और कुछ नहीं कर सकता, जो मैं कर चुका, इस घड़ी इसकी दशा और गिरती जाती है, ना जाने हत्यारे ने कौन सा मंत्र चला थी, उसकी मा मुझे बहुत समझाती रही, पर मैंने क्रोध में उसकी बातों की जरा भी परवाह ना की, मा, बिटा तो मुसी को बुलाओ जिस बुद्धु चौधरी के घर की ओर चले जाते थे, इधर उधर वेरत आखे दोडाते थे कि कोई एक का या तांगा मिल जाए, उन्हें मालुम होता था कि बुद्धु का घर बहुत दूर हो गया है, कई बार धोखा हुआ, कहीं रास्ता तो नहीं भूल गया, कई बार इधर आया हूँ, ये बाग तो कभी नहीं मिला, ये लेटर वाक्स भी सड़क पर कभी नहीं देखा, ये पुल तो कदा भी ना था, अवश्य राह भूल गया, किस से पूछू, वे अपनी इसमरन शक्ती पर जुझलाए और उसी और थोड़ी दूर तक दोड़े, पता नहीं, तक की बुद्धू का घर देख पड़ा, डॉक्टर जैपाल की जान में जान आई, बुद्धू के दरवाजे पर जाकर जोर से कुंडी खट-कटाई, भीतर से कुत्ते ने असब भता पूर उत्तर दिया, पर किसी आदमी का शब्द ना सुनाई दिया, फिर जोर जोर से तुम्हारे पास आया था, बुद्धू ने बोली पहचानी, समझ गई, इनके घर किसी आदमी पर विपत पड़ी, नहीं थी इतनी रात गए क्यों आते, पर अभी तो बुद्धू ने मूठ चलाई नहीं, उसका असर क्यों कर हुए, समझाती थी, तब ना माने, खुप फस उठकर कुपी जलाई और उसे लिए बाहर निकली, डॉक्टर साहब ने पूछा, बुद्धू चौदरी सो रहे है, जरा उन्हें जगा दो, बुढ़िया, ना बाभुजी, इस बक्त मैं न जगाऊंगे, मुझे कच्चा ही खा जाएगा, रात को लाट साहब भी आवें तो नहीं उठता, डॉक्टर साहब ने थोड़े शब्दों में पूरी घटना कह सुनाई और बड़ी नमरता के साथ कहा कि बुद्धू को जगा दे, इतने में बुद्धू अपने ही आप बाहर निकलाया और आखे मलता हुआ बुला, कही बाभुजी, क्या होकम है, बुढ़ि इनके घर की महरी ने ले लिये है, अब उसका अब तब हो रहा है, डॉक्टर, पिचारी मर रही है, कुछ ऐसा उपाय करू कि इसके प्राण बच जाए, बुद्धू, ये तो आपने बुरी सुनाई, मूट को फेरना सहज नहीं है, बुढ़िया, बेटा जान जो खम है, क्य दूसरी की जान की खातिर कोई अपनी जान गड़े में डालेगा, डॉक्टर, तुम रात दिन यही काम करते रहते हो, तुम उसके दाओं घाच सब जानते हो, मार भी सकते हो, जिला भी सकते हो, मेरा ते इन बात अपर बिलकुल विश्वासी ना था, लेकिन तुमारा कमाल देख कर दंग रहे, तुमारे हाथों कितने ही आदमियों का भला होता है, उस गरीब बुढ़िया पर दाया करो, बुद्धु कुछ पसी जा, पर उसकी मा मामलेदारी में उससे कहीं अधिक चतुर थी, डरी कहीं ये नरम होकर मामला बिकार ना दे, उसने बुद्धु को अपना काम निकाल कर अलग हो जाएंगे, उट फेरना हसी नहीं है, बुद्धु, हाँ बाबुजी, काम बड़ी जोखम का है, डॉक्टर, काम जोखम का है, तो तुमसे मुफ्त तो नहीं करवाना चाहता है, बुढ़िया, आप बहुत देंगे, सौपचास रुपे देंगे इतने में हम के दिन तक खाएंगे, उट फेरना, साप के बिल में हाथ डालना है, आग में कूदना है, बगवान के ऐसी ही निगाह हो, तो जान बचती है, डॉक्टर, तो माताजी मैं तुमसे बाहर तो नहीं होता हूँ, जो कुछ तुम्हारी मर्जी हो वो कहूँ, मुझे तो उस गरीब की जान बचा नहीं, यहां बातों में देर हो रही है, वहां मालुम नहीं उसका क्या हाल होगा, बढ़िया, देर तो आप ही कर रहें, आप बात पकी कर दें, तो यह आपके साथ चला जाए, आपके खातर यह जोक हम अपने सर ले रही हूँ, दूसरा होता तो यह जाकर क्या बनाएगा, उस समय उनकी आखों में रुपए का कोई मूल ले ना था, किवल यही चिंता थी कि जगिया मौत के मूह से निकल आए, जिस रुपए पर वो अपनी आवेश शक्ताएं और घर वालों के आकांग शाय निचावर करते, उसे दया के आवेश ने बि रिखा और डॉक्टर साहब तो मूर्चिस से हो गए, निराशा से बोले, इतना मेरे बूते के बाहर है, जान पड़ता है उसके भाग में मरना ही बदा है, बुढ़िया, तो जाने दीजिए, हमें अपनी जान भाहर थोड़ी है, हमने तो आपके मुलाइजे में इस काम का ब यार हूँ, इसने पांच सो कहे, आप कुछ कम कर दीजे, हाँ जोखम का ध्यान रखियेगा, बुढ़िया, तु जाके सोता क्यों नहीं, इतने रुपए प्यारे है, तुझे अपनी जान प्यारी नहीं है, कल को लहू थोगने लगेगा, तो कुछ बनाए न बनेगी, बाल इसी आत्मिक पर सन्नता कभी न मिली थी, हारा हुआ मुकदमा जीत कर अदालत से लोटने वाले मुकदमे बाज भी इतना पर सन्ना होगा, लब के चले जाते थे, बुढ़ बार बार तेज चलने को कहते, घर पहुंचे तो जगिया को बिलकुल मरने के निकट पाया, जान प के तो आंसु की बूंदे, उसके मुरजाय हुए पीले मुह पर तपक पड़ें, इस्तिती ने बुढ़ बुढ़ को सजक कर दिया, बुढ़िया की देह पर हाथ रखते हुए बुला, बाबुजी, अम मेरा किया कुछ नहीं हो सकता, ये तो दम तोड़ रही है, डॉक्टर स कि मूट के देवता इस बकत इतनी गरम है, वो मेरे मन में बैठे कह रहे हैं, तुमने हमारा शिकार चीना, तो हम तुम्हें निगल जाएंगे, डॉक्टर, देवता को किसी तरह राजी कर लो, बुढ़िया करना बड़ा कठे ने, पांच सो रुपे दीजे, तो इसकी जान पड़ेंगे, डॉक्टर, पांच सो रुपे देदू तो इसकी जान बचा दो गए, बुद्धू, हाँ, शर्त बदकर, डॉक्टर साब बिजली की तरह लपक कर अपनी कबरे में आ गए और पांच सो रुपे की थेली लाकर बुद्धू के सामने रख दी, बुद्धू ने एक बेसुरा गीत गाना आरंभ किया, पर हाथ जगिया के सर पर ही था, अंत में कोई आद घंटे बीतने पर जगिया ने आखे खोल दी, जैसे बुझते हुए दीये में तेल पड़ जाए, दीरे दीरी उसकी अवस्था सुधरने लगी, उदर कव्वे की बोली सुनाई दी, जगिया एक अंग्राई लेकर उठ बैठी, साथ बजे थे, जगिया मीठी नीन सू रही थी, उसकी आकरती निरोग थी, बुद्धु रुपए की थेली लेकर अभी गया था, डॉक्टर साहब की माने कहा, बात की बात में पाचसो रुपए मार लेकिया, डॉक्टर, ये क्य नहीं कहती कि एक मुर्दे को जिला किया, क्या उसके प्राण का मूल इतना भी नहीं, मा, देखो आले पर पांचसो रुपए हैं या नहीं, डॉक्टर, नहीं, उन रुपए उमें हाथ मत लगाना, उन्हें वहीं पड़े रहने दो, उसने तीरत करने के वास्ते लिए थे, वो उसी के काम में लगेंगे, मा, ये सब रुपए उसी के भाग के थे, डॉक्टर, उसके भाग के तो पांचसो ही थे, बाकी मेरे भाग के थे, उनकी बदौलत मुझे ऐसी शिक्षा मिली, जो उम्र भर न भूलेगी, तुम मुझे अब आवश्य कामों में मुठ्धी करते हुए न पाओगी। अभी आप सुन रहे थे, मुझे प्रेम चंद के लिखे कथा संग रहे, मान सरूबर आठ की कहानी मूठ, मेरी यानि समीर गोस्वामी के आवाज में।